नमस्कार, Reena's Food Corner में आपका स्वागत है। आज एक यूनिक रेसिपी लेकर के आई हूँ। जनरली इसे बरसात के दिनों में बनाते हैं और मार्केट में तभी ही मिलते हैं, तभी इसका बनाते हैं। आपको कुछ समझ में आया मैंने क्या बनाया और क्या बताने की कोशिश कर रही हूँ? ऐसे आप मक्के की रोटी और सरसों का साग खाया होगा, लेकिन जब हम मक्के की रोटी बनाते हैं तो मक्के के आटे से ही बनाते हैं। कच्चे भुट्टे से आप क्या बना सकते हैं? इन्हें भून करके खा सकते हैं। भुट्टे का केस, भुने हुए भुट्टे, सॉफ्ट भुट्टे को हम घी में छौंक करके जीरा डाल के भूनते हैं। उस वक्त भुट्टे ऐसे लेते हैं जिससे चाकू से निकाला जा सकता है। भुट्टे के पकौड़े। उसी तरह से आप स्वीट कॉर्न की भी बहुत सारी रेसिपी जानते होंगे। कॉर्न राइस, कॉर्न पालक या फिर कॉर्न को आप सूप में डाल करके पी सकते हैं। ये रेसिपी मेरे घर की है। ये रेसिपी काफ़ी हेल्दी है। इसे makkai ki litti हमारे घर में कहा जाता है। इसकी बाइंडिंग के लिए ना हम चावल गेहूँ मिक्स करते हैं, इसे सिर्फ भुट्टे से बना सकते हैं। बरसात के दिनों में हम भुट्टे को कोयले पे सेक करके या फिर माइक्रोवेव या फिर गैस पे भून करके खाते हैं। कभी-कभी भुट्टे बच जाते हैं, उसको आप फेंकें ना। इस कच्चे भुट्टे का ही रेसिपी हम बनाते हैं। मैंने तीन कच्चे भुट्टे को पहले इसके दाने निकाल लिए हैं, फिर अच्छी तरह से धो करके पानी डाल करके इसे दो घंटे के लिए भिगो करके रखे हैं। देखिए दाना फूल गया है। जब हम भुट्टे को लाते हैं तो मार्केट से कुछ बच जाते हैं तो उसको फेंकते नहीं हैं और उसी की रेसिपी बनाते हैं। दाने भी अच्छे हैं और हेल्दी भी हैं। सबसे पहले इसे जार में ट्रांसफ़र कर दें। दरदरा पेस्ट बनाने के लिए स्वादानुसार इसमें हरी मिर्च डालें, एक इंच अदरक का टुकड़ा, स्वादानुसार नमक, स्वादानुसार काला नमक भी डाल सकते हैं, वन फोर टी स्पून जीरा, आठ दस काली मिर्च, कुछ करी पत्ते, आप धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं। ढक्कन लगा करके दरदरा पीस ले, स्मूथ पेस्ट ना बनाएं, कुछ इस तरह से किसी बाउल में ट्रांसफ़र कर ले। पीसने वक्त पानी ना डालें। आप स्वादानुसार ऊपर से मिर्च मिक्स कर सकते हैं या कोई भी वेजिटेबल्स इसमें डाल सकते हैं। इस वक्त आप धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं। अब इसे हाथों से एक बार फेंटें, मीन्स मिक्स करें। कोशिश करें लोहे के तवे के इस्तेमाल करें। उसे गरम करें, थोड़ा सा इस पर तेल डालें, तेल को तवा पे फैला दें।
एक पाट लें और हाथों से इसे फैला दें। मीडियम फ्लेम करके दो तीन मिनट के लिए इसे डिस्टर्ब ना करें। केयरफुली जब तवे को छोड़ने लगे तो इसे पलट ले और तेल डाल करके इसकी सिकाई कर ले अलट पलट करके, दबा दबा करके। जब कभी भी आप इसे बनाएँ तो हाई फ्लेम ना करें, मीडियम फ्लेम पर ही इसे सेकें। गर्मा गर्म इसे सर्व करें। उसी तरह से फिर से थोड़ा सा तेल डालें और उसे हाथों से फैला दें। इसे जब हम बनाते हैं तो ना ही इसे बेलने की ज़रूरत होती है, ना ही आटा गूंदना होता है। उसी तरह से दबा दबा करके इसे सेकें, अलट पलट करके। यकीन मानिए बहुत ही अच्छी रेसिपी बनती है। आप इसे मकई का पराठा भी कह सकते हैं या फिर makkai ki roti. एक भुट्टे से एक ही पराठा बनता है। इस तरह से हाथों में लें। इस वक्त मैंने तेल नहीं डाला है तवा पर, क्योंकि ऑलरेडी ये ग्रीज हो चुका है। हाथों से इसे फैला दें। साइड में अनइवन होते हैं लेकिन और भी क्रिस्पी लगता है इसको जब हम सेकते हैं तब। यदि आप हाथों से नहीं कर सकते हैं तो चम्मच से आप कर सकते हैं। साइड से तेल डालें, थोड़ी देर ऐसे ही रहने दें। अब तेल को अंदर करें। देखिए दूसरा भी बन गया था। फिर जब ये पलटने लायक हो जाए तो इसे पलट लें। फिर से थोड़ा सा तेल डाल करके इसे सेकें। आप सेकने के लिए घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे आप चटनी, सब्जी या शेजवान चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। इसे चाय के साथ भी खाया जा सकता है। तो आपको वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। क्या आपने इस तरह की रेसिपी ट्राई की है कभी? तो आप कब बना रहे हैं इसे? और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें। और इसी तरह से जल्दी बनने वाली रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ। चैनल पर बने रहें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and thanks for watching.